Hi and hello friends, welcome to our YouTube channel. तो इस वीडियो में मेजर लीग सॉकर यानी MLS football लीग का मैच कवर करेंगे और ये फुटबॉल मैच जो खेला जाएगा La Galaxy और Portland Timbers के बीच में होगा। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम है और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और यह टॉपिक भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को टीम में लेकर चलना है और उन ग्यारह में से किसको कैप्टन और किसको वाइस कैप्टन देना है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको इसी वीडियो में स्टेप बाय स्टेप दी जाएंगी। और हाँ दोस्त, आज के मैच में कुछ ऐसे प्लेयर्स भी हैं जिनका सिलेक्शन काफ़ी लेस है और रिकॉर्ड वाइज वो प्लेयर काफ़ी शानदार है। अब उन प्लेयर्स को किस रणनीति के अनुसार हमें अपनी ग्रांड लीग की और स्मॉल लीग टीम में लेकर चलना, वो सारी रणनीति मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा। आप वीडियो को ध्यान से देखना। उससे पहले हम इन दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस पर नजर डालेंगे और वहां से ये पता करेंगे कि जब ये दोनों टीम आपस में खेलती है तो किस टीम के पास मैच को विन करने का चांसेस हाई रहते हैं। तो चलिए पहले हम इस टॉपिक को ही क्लियर कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, इन दोनों टीम के बीच में लास्ट छः हेड टू हेड मैच खेले गए हैं और छः में से तीन मैच La Galaxy ने इस टीम के सामने जीते हैं और दो मैच में ड्रॉ का सामना किया और एक मैच में लॉस का सामना भी किया है। अटैकिंग वाइज 1.8 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस वाइज 1.3 गोल पर मैच और कंसीड किया है। कहना का मतलब जब भी La Galaxy Portland टिम्बर के सामने मैच खेलती है या तो मैच को विन करती है या मैच को ड्रॉ खेलती है, लेकिन मैच को जल्दी से लॉस नहीं करती। और अटैकिंग परफॉर्मेंस भी काफ़ी शानदार रहता है, मतलब हर मैच में कम से कम एक या दो गोल पर मैच स्कोर भी करती है और डिफेंस वाइज कहीं ना कहीं गोल कंसीड करने का एवरेज रखती है। अब हम बात करें जो पिछला मैच दोनों टीम के बीच में खेला गया, वो मैच एक डिफेंसिव ड्रॉ पर ख़त्म हुआ। दोनों टीम ने उस मैच में गोल स्कोर नहीं किया बल्कि मैच डिफेंस तक गया। लेकिन उससे पिछले मुकाबले जितने भी इन दोनों टीम के बीच में खेले गए उस मैच को पोर्टलैंड टिम्बर ने विन किया है, लेकिन उस मैच में La Galaxy का भी एक गोल स्कोर आया था। तो पिछले दो हेड टू हेड मैच में अगर देखा जाए ना तो वैसे ही तो यहाँ पर पोर्टलैंड टिम्बर्स ने अच्छा परफॉर्मेंस करके दिखाया इस टीम के सामने, अटैक वाइज भी और डिफेंस वाइज भी। अगर हम ओवरऑल देखें तो आप देख सकते हो उससे पिछले मुकाबले दोनों टीम के बीच में अटैकिंग ड्रॉ गया और एक मैच थ्री वन से La Galaxy ने विन किया और उससे पिछले दो या बल्कि दो मैच और खेले गए और दोनों मैच काफ़ी हाई स्कोरिंग गए और दोनों मैच में दोनों टीम ने गोल स्कोर भी किया। रिजल्ट मिला आपको लॉस एंजलिस यानी La Galaxy के फेवर में। तो परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो ओवरऑल हेड टू हेड के अनुसार La Galaxy इस टीम के सामने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करती है, अटैक वाइज भी और डिफेंस वाइज भी। और जब भी दोनों टीम आपस में खेलती है, एक चीज़ मैं आपको बता दूं, दोनों टीम की तरफ से नाइन्टी परसेंट चांस रहते हैं बोथ टीम टू स्कोर, मतलब दोनों टीमें एक दूसरे के सामने गोल स्कोर कर दे। जो बीस एक्स्ट्रा पॉइंट होते हैं डिफेंडर के, वो आज के मैच में भी आपको शायद ना देखने को मिले, तो उसके हिसाब से आप टीम मत क्रिएट करना, ओके। वो क्यों नहीं करना वो मैं आपको दोनों टीम की जब रिसेंट फॉर्म दिखाऊंगा उससे ये पता करेंगे आप लोग कि दोनों टीम का अटैकिंग परफॉर्मेंस कैसा है और डिफेंस को लेकर रिसेंटली कौन सी टीम मजबूत है। तो चलिए सबसे पहले हम La Galaxy के ही रिसेंट फॉर्म को देख लेते हैं।
तो गाइस La Galaxy, जिसका नाम यहाँ पर लॉस एंजलिस गैलेक्सी लिखा हुआ है, इसने छः मैच खेले हैं रिसेंट के और छः में से दो मैच इस टीम ने विन करे हैं और तीन मैच ड्रॉ भी खेले हैं और एक मैच में लॉस का सामना भी किया, बल्कि अटैक वाइज 2.3 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस वाइज 2.3 गोल पर मैच और कंसीड किया है। तो फिलहाल के टाइम पर अगर इस टीम का रिजल्ट देखें, या तो मैच को विन करते या मैच को ड्रॉ करते, लेकिन जल्दी से लॉस नहीं करती। अटैकिंग परफॉर्मेंस काफ़ी डेंजरस है और डिफेंस देखा जाती है टीम गोल कंसीड कर देती है, तभी तो इस टीम ने अधिक मैच ड्रॉ खेले हैं। अब आप बात जो अब बात करें हम जो पिछला मैच खेला है इस टीम ने अस्टन एफसी के सामने खेला, वो मैच एक अटैकिंग ड्रॉ पर खत्म हुआ। तीन गोल स्कोर किए, डिफेंस वाइज तीन गोल कंसीड किए और एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिला। उससे पिछले मुकाबला मिनेसोटा यूनाइटेड के सामने टीम फोर थ्री से मैच को जीती है, चार गोल स्कोर किए लेकिन डिफेंस से तीन गोल कंसीड किए, तो मतलब डिफेंस से ये टीम गोल कंसीड कर देती है। एक मैच लॉस एंजलिस के सामने टीम फोर टू से भले ही हारी हो, लेकिन उस मैच में भी इस टीम ने दो गोल स्कोर किए हैं। और उस मुकाबले सेंट लूइस सिटी के सामने टीम अटैकिंग ड्रॉ के लिए दो गोल करे, दो, दो गोल डिफेंस से कंसीड किए। एक ह्यूस्टन डायनामो के सामने टीम डिफेंसिव मैच को ड्रॉ के लिए, उससे पहले मुकाबला सान जोसे के सामने टीम थ्री टू से मैच को जीती भी है। तो परफॉर्मेंस अगर हम La Galaxy का रिसेंटली देखें तो अटैक वाइज तो ये टीम काफ़ी शानदार है, हर मैच में कम से कम तीन चार गोल करने का एवरेज रखती है, लेकिन डिफेंस वाइज भी ये टीम दूसरी टीम को मौका देती है कि ये टीम गोल कंसीड कर देती है और रिजल्ट फिफ्टी फिफ्टी देखने को मिलता है, या तो विन होता है मैच या ड्रॉ होता है, लेकिन लॉस नहीं कर पाती। तो इस तरह आपको La Galaxy का रीसेंट फॉर्म देखने को मिलेगा। तो अब हम बात करेंगे जो सेकंड टीम है पोर्टलैंड टिम्बर, उस टीम का रीसेंट फॉर्म कैसा है और अटैक और डिफेंस कैसा है, तो चलिए उस पर भी नज़र डालते हैं। इस टीम का प्लेयर काफ़ी खुश नज़र आ रहा है वह सेलिब्रेशन के हिसाब से। तो हम बात करें जो पिछले छः मैच इस टीम ने खेले हैं उसके हिसाब से इस टीम ने पाँच मैच में जीत हासिल की है और एक मैच इस टीम ने ड्रॉ भी खेला, अभी तक लॉस नहीं किया, बल्कि अटैक वाइज 2.2 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस वाइज 1.2 गोल पर मैच और कंसीड किया। तो फिलहाल के टाइम पर इस टीम का परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार है। मैं भी तो सोचूं क्यों इतना खुश है ये प्लेयर, इसलिए खुश है क्योंकि इस टीम का रिसेंट फॉर्म बहुत ही शानदार है, अटैक वाइज भी अच्छा करती है और डिफेंस से भी गोल कंसीड कर देती है, बल्कि मैच अधिकतर विन करती है। अब हम बात करें जो पिछला मैच पोर्टलैंड टिम्बर्स ने कोलोराडो रैपिड के सामने खेला और मैच को थ्री टू से विन कर लिया। तीन गोल स्कोर के डिफेंस से यहाँ पर भी गोल कंसीड किए गए हैं। सान जोसे के सामने टू वन से मैच को जीती है, एस्टन एफसी के सामने टू वन से मैच को जीती है और लॉस एंजलिस के सामने टीम जरूर टू जीरो से मैच को जीती है और एक मैच अटैकिंग ड्रॉ खेला, उसे मुकाबले टू वन से मैच को विन किया। तो कहने का मतलब सीधा सा है कि ये टीम हर मैच में गोल करती भी है और डिफेंस से गोल कंसीड भी कर देती है। तो इस टीम का भी एवरेज आपको डिफेंस वाइज वीक देखने को मिलेगा, अटैक वाइज मजबूत देखने को मिलेगा। तो दोनों टीम काफ़ी ज़्यादा अटैकिंग टीम है और डिफेंस वाइज दोनों टीम वीक टीम है। तो फाइनली गाइज अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए, मतलब कौन सी टीम इस मैच में जीतनी चाहिए और इस मैच में एग्जैक्टली कितने गोल होने चाहिए। तो चलिए अब हम इस मैच को ही पहले प्रेडिक्ट कर लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, इस मैच का स्कोर लाइन निकालने से पहले मैं आपको इन तीनों फॉर्मेट को समझाऊंगा और इन तीनों फॉर्मेट में ही हम दोनों टीम को कंपेयर करेंगे। जो टीम कंपैरिजन में आगे निकल कर आएगी वही टीम आज के मैच की फेवरेट टीम रहेगी। ओके, तो पहले हम बात करेंगे दोनों टीम की पॉइंट टेबल के बारे में। अब मैंने आपको नहीं बताया लेकिन अब बताऊंगा। दोनों टीम का हमने हेड टू हेड मैच देखे तो हेड टू हेड के अनुसार दोनों टीम को हम कंपेयर करेंगे और दोनों टीम का हमने रीसेंट फॉर्म भी देखा तो रीसेंट फॉर्म के अनुसार हम दोनों टीम को कंपेयर करेंगे। तो तीनों फॉर्मेट में दोनों टीम कैसी हैं वो देखते हैं। हम बात करें सबसे पहले पॉइंट टेबल के बारे में। तो दोस्त, पॉइंट टेबल में फ़िलहाल के टाइम पर जो La Galaxy की पोजीशन है वो है ट्वेल्थ और वहीं पर बात करें हम पोर्टलैंड टिम्बर्स के बारे में, ये इस लीग में सेवन्थ पोजीशन पर है। तो दोनों टीम की जो पोजीशन है उसमें हल्का सा डिफरेंस है और पोजीशन के अनुसार आपको पोर्टलैंड की टिम्बर्स की टीम मजबूत देखने को मिलेगी। ओके, लेकिन हम बात करें दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस के बारे में तो दोस्त, जब भी पोर्टलैंड टिम्बर का सामने मैच La Galaxy ने खेले, या तो मैच को ड्रॉ खेला या मैच को लॉस, मतलब विन किया है लेकिन जल्दी से मैच को लॉस नहीं किया, तो यहाँ पर आपको आगे देखने मिलेगी La Galaxy की टीम। ओके, दोनों टीम का हमने रीसेंट फॉर्म देखा तो रिसेंटली दोनों टीम ने अटैकिंग परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार करके दिखाया, मतलब दोनों टीम हर मैच में कम से कम दो तीन गोल या चार गोल स्कोर करने का एवरेज रखते हैं। लेकिन डिफेंस वाइज दोनों टीमें वीक हैं, एक दो मतलब दोनों टीमें गोल कंसीड करने का भी एवरेज रखती हैं। तो यहाँ पर दोनों टीम आप फिफ्टी फिफ्टी मान सकते हो। लेकिन आज के मैच जो है वो आपको La Galaxy के होम ग्राउंड में खेलता नजर आएगा, तो होम टीम का थोड़ा सा एडवांटेज है, तो इसीलिए मैं एक slightly favourite team La Galaxy को मान के चलता हूँ। वैसे तो मैं क्लियर फेवरेट नहीं मानूंगा, क्यों? क्योंकि दोनों टीम की तरफ से इस मैच में गोल होना तय है, मतलब कम से कम इस मैच में आपको तीन चार गोल तो देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। तो उसी के हिसाब हम अपनी टीम को क्रिएट करेंगे। तो अब बात आती है कि इस मैच की स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए, मतलब कितने गोल इस मैच में होने चाहिए। तो मुझे लगता है कि दोस्त इस मैच में कम से कम La Galaxy की तरफ से दो गोल आ जाएंगे और कहीं ना कहीं दो गोल आपको पोर्टलैंड टिम्बर की तरफ से भी देखने को मिलेंगे। और मैं इस मैच को एक अटैकिंग ड्रॉ पर फिनिश करवाने की कोशिश में हूँ। मेरा जो प्रेडिक्शन है, जो मेरा मानना है, जो मैंने इस मैच को अच्छे से एनालिस किया है, आपने इस चीज़ को देखा है, मैंने आपको समझाया, जो आपको समझ में आए वो आप कमेंट में ज़रूर लिखना कि आपके अकॉर्डिंग इस मैच में कितना गोल हो जाएंगे। मुझे लग रहा है कि match both team to score होगा, मतलब दोनों तरफ से गोल आएंगे और डिफेंडर को बीस एक्स्ट्रा पॉइंट नहीं मिलेंगे और ये मैच अटैकिंग ड्रॉ पर ख़त्म होगा। तो यही चीज़ को समझते हुए हमें आज के इस मैच में अपनी फैंटेसी टीम को क्रिएट करना। अब टीम में हमें किसको कैप्टन देना, किसको वाइस कैप्टन देना, ये सारी जानकारी आपको दोनों टीम की पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर का स्टैट्स के अनुसार दी जाएंगी। अब तक जो इन्फॉर्मेशन दी है वो दी है आपको टीम को लेकर कि कौन सी टीम मैच को विन करेगी और कितने गोल इस मैच में हो जाएंगे, क्योंकि हमारे माइंड में यही चीज़ होनी चाहिए जब हम टीम क्रिएट करते हैं कि कौन सी टीम जीतेगी, कितने गोल होंगे, वही चीज़ मैंने आपको अब तक बताई है। लेकिन अब प्लेयर को कैसे सेलेक्ट करना है, अब हम दोनों टीम की पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर का स्टैट्स के अनुसार ये चीज़ भी आपको क्लियर कर देंगे। तो चलिए सबसे पहले हम La Galaxy की पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर का स्टैट्स को देखते हैं। और हाँ दोस्त, अगर हमारे चैनल पर आप बिल्कुल नए हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि इसी प्रकार की वीडियो इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए हर रोज़ इस चैनल पर लाते रहता हूँ, वो भी फैंटेसी फुटबॉल की वीडियोज़ जो कि कोई नहीं लेकर आता। और एक वीडियो में इतनी इन्फॉर्मेशन ले पाना, मैं बता रहा हूँ कि आप पूरे यूट्यूब में इस वीडियो को सर्च कर लो, इस मैच की वीडियो को यूट्यूब पूरे यूट्यूब में नहीं मिलेगी जितनी इन्फॉर्मेशन आपको एक वीडियो में मिलेगी। तो कहना का मतलब दोस्त, आपके पास ऑप्शन है, आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक भी कर देना। और हाँ, इस मैच की जो फाइनल स्मॉल लीग की या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेंगी वो आपको हमारे Telegram Channel पर मिलेंगी। Telegram Channel का लिंक है टॉप के कमेंट में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हो। ओके, तो चलिए अब हम बात करते हैं सीधे मुद्दे की, दोनों टीम की पॉसिबल लाइनअप के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये La Galaxy की पॉसिबल लाइनअप है। अब इस लाइनअप के अनुसार हमें किस किस प्लेयर को अपनी टीम में जगह देनी है। बाकी हर एक प्लेयर का मैंने यहाँ पर स्टेट मेंशन किया कि कौन सा प्लेयर टीम के लिए कितना मैच खेल चुका है, कितना मैच में स्टार्ट किया है, और वो कौन सा प्लेयर है जो हर मैच में नब्बे मिनट खेलता है और कितना गोल करे हैं और कितना असिस्ट किए हैं। ये सारे इन्फॉर्मेशन मैंने आपको यहाँ पर दी है। पहले इस इन्फॉर्मेशन को नहीं देखेंगे बल्कि हम प्लेयर्स की पॉसिबल लाइनअप देखेंगे। लाइनअप ये फोर थ्री थ्री के फॉर्मेशन से प्लेइंग इलेवन में टीम उतरेगी। गोल कीपिंग सेक्शन में आपको बॉन्ड देखने को मिलेगा और मेरा मानना ये है कि जो टीम आज के मैच में अपना होम में खेलेगी उस टीम के गोलकीपर लेकर चलेंगे। क्यों? क्योंकि हमने देखा कि वो टीम भी काफ़ी अटैकिंग टीम है और ये टीम भी काफ़ी अटैकिंग टीम है। वैसे तो आज के मैच में गोलकीपर आपको फिफ्टी फिफ्टी देखने को मिलेंगे, लेकिन आपकी चॉइस आप किसको रखते हो, लेकिन मैं जो लेके चला हूँ वो बॉन्ड को लेके चला हूँ। ओके, अब हम बात करें जो डिफेंस सेक्शन में आपको देख मिलेंगे, लीरदम इस टीम के लिए फुल बैक खेलते नजर आएगा और यहाँ से यूसीडा और यहाँ से मविंगा दो सेंटर बैक खेलते नजर आएंगे, जिनका थोड़ा सा हेडर में गोल आने का चांसेस रहेंगे, लेकिन ऐसे मैचेस में गोल आ भी जाते हैं, लेकिन मैं उम्मीद फिर कम कर रहा हूँ क्योंकि हेडर में ना पूरे लीग खेलेंगे प्लेयर्स, जैसे मान लो सत्ताईस सत्ताईस अट्ठाईस अट्ठाईस मैच खेलेंगे तो एक एक दो दो गोल करेंगे। अब सत्ताईस मैच में हम उन प्लेयर्स को लें बल्कि एक दो मैच के लिए, तो वो तो मुझे सही नहीं लगता, तो इसलिए मैं इनको दोनों सेंटर बैक को ड्रॉ करके गया गया हूँ। अगर मैं किसी एक को लेकर चलूँगा तो उस कंडीशन में योशिडा मुझे काफ़ी पसंद है, जो कि जापानी का जापान का प्लेयर है और ये कहीं ना कहीं अच्छा कर सकता है, तो इसलिए इनको लेकर चलेंगे। रहीम एडवर्ड्स इस टीम की तरफ से लेफ्ट फुल बैक में देखने मिलेगा, तो इनको बिल्कुल भी ड्रॉप मत कर देना। ओके दोस्त, ये दो प्लेयर्स तो आपके पास होने ही चाहिए इस टीम की तरफ से, रहीम और लीरदम, इन दोनों को लेना, प्लस में इस टीम का तीसरा सेंटर बैक को ले लेना योशिडा को। अब हम बात करते हैं जो तीन सेंट्रल मिडफील्डर के तौर पर देखने मिलेंगे। यहाँ पर आपको प्यूक देख मिलेगा, रोसेल देख मिलेगा, डेलगाडो देख मिलेगा। इन तीन में से आपके पास एटलीस्ट दो प्लेयर तो होने चाहिए इस टीम की तरफ। पुइग इसलिए लेंगे क्योंकि इस टीम की तरफ से पेनल्टी टेकर भी और बिना गोल के भी अच्छा खासा पॉइंट दे जाता है और हर मैच में टीम के लिए नब्बे मिनट खेलता है, जो कि कहीं ना कहीं बेटर ऑप्शन रहेगा और ऐसे मैचेस में ऐसे प्लेयर की ज़रूरत रहती है। और डेलगाडो को मैं इसलिए लूँगा क्योंकि ये भी नब्बे मिनट खेलता है और गोल और असिस्ट का भी चांसेस रहते हैं। वैसे इतना ज़्यादा गोल असिस्ट का चांस नहीं रहता, लेकिन डिफेंस से पॉइंट दे जाता है। अगर गोल असिस्ट आ जाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा पॉइंट हो जाएंगे। ओके, अब हम बात करें फॉरवर्ड सेक्शन में, Billy Sharp as a forward section में देखने को मिलेगा और बिली शार्प इस टीम की तरफ से I think better player है, जो एक कंटिन्यू गोल करने वाला प्लेयर है, तो मेरे हिसाब से इनको लेकर चलना चाहिए। ओके, फिर यहाँ से टेलर बॉयड है, इस टीम की तरफ से आपको लेफ्ट मतलब राइट विंग के तौर पे देखने मिलेगा, तो आप इन्हें ले सकते हो, इसने भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके दिया टीम के लिए। और यहाँ से फैगुन डेज है, एक इंपॉर्टेंट हो सकता है, लेकिन इसको मैं अभी के लिए शायद ना ले पाऊँ क्योंकि हमारे पास ना फॉरवर्ड सेक्शन में काफ़ी बेटर ऑप्शन और भी हैं, तो उस कंडीशन में इनको ड्रॉप करके चलाऊँ। दोस्त यही लाइनअप रही तो सीधी सी बात है किस किस प्लेयर को लेकर चलना, लीरदम लेना, गोलकीपर लेना, योशिडा लेना, रहीम एडवर्ड्स लेना है और यहाँ से प्यूग लेना है और बिली शार्प लेके चलना है। और अगर हो सके तो इन दो में एक को सेलेक्ट करना आप, जो आपको सही लगे। मैं अपनी टीम में बॉयड को पिक कर रहा हूँ क्योंकि ये अटैकिंग पोजीशन खेलेगा। ओके, बाकी हर एक प्लेयर का यहाँ पर स्टेट मैंने मेंशन किए, जैसे मैं आपको लिए एग्जाम्पल बता दूँ, रिकू पुइग ने इस टीम के लिए 28 मैच खेले हैं और 28 के 28 मैच में इसने स्टार्ट किया है और जब भी टीम के लिए खेला है ना, हर मैच में ऑलमोस्ट 90 या 80 मिनट खेला है और 7 गोल और 4 असिस्ट निकाल चुका है। और मैं आपको बता दूं ये पेनल्टी टेकर भी है, तो इसलिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इसी तरह आप हर एक प्लेयर्स का स्टैट्स को रीड आउट कर सकते हैं कि कौन सा प्लेयर कितना मैच 90 मिनट खेला है और कौन गोल करा है, कौन असिस्ट करा है। ओके, तो ये चीज़ आप देख सकते हो। तो अब हम बात करते हैं जो सेकंड टीम है उसकी पॉसिबल लाइनअप और प्लेयर का स्टैट्स के बारे में। तो दोस्त ये आपको पोर्टलैंड टिम्बर की पॉसिबल लाइनअप देखने को मिलेगी और ये लाइनअप 4-2-3-1 के फॉर्मेशन से प्लेइंग 11 में रहेगी। ओके, गोलकीपर आपके पास है, आपको वजह से मैंने पहले बताया कि आज के मैच में गोलकीपर थोड़ा लकीली चांस रहेंगे कि 50-50 मुझे लग रहा है कि बिलिंगम भी और सैम उसके गोलकीपर दोनों 50-50 रहेंगे, दोनों के पास बराबर मौका रहेगा। अब हम बात करें डिफेंस सेक्शन से। देखो डिफेंस सेक्शन में जो सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो है मोस्क्यूरा। इस टीम की तरफ से ये इंटरसेप्शन, टैकल, पासेस इनका काफ़ी अच्छा पॉइंट दिया जाता है। अगर आपको एक और चाहिए तब उस कंडीशन में ब्रावो को ले सकते हो। वाकई मैं किसी भी डिफेंडर को ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि मैं एक हाई स्कोरिंग मैच उम्मीद कर रहा हूं, तो उस कंडीशन में ज़्यादा डिफेंडर नहीं लूँगा। तो मैं अपनी टीम में सिर्फ और सिर्फ मोस्क्यूरा को पिक करके चला हूँ। अब हम बात करें दो सेंट्रल मिडफील्डर जो इस टीम के लिए हर मैच में नब्बे मिनट खेलते हैं, तो ऑलमोस्ट आज भी ये नब्बे मिनट खेलेंगे, लेकिन इनका गोल और असिस्ट का चांसेस बहुत कम रहते हैं। ये वो प्लेयर होते हैं जो बिना गोल के पंद्रह से बीस या पच्चीस के बीच में पॉइंट देते हैं। अगर आपको ऐसा प्लेयर ड्रॉप करना है जिसका गोल आपको लगता है कि नहीं आएगा तो उस कंडीशन में आप इन्हें ले सकते हो। ओके, लेकिन मैं इनमें से एक को भी नहीं लेके चला हूँ। अब हम बात करें जो इस टीम की तरफ से तीन सेंट्रल मिड प्लेयर जो अटैकिंग पोजीशन देख लूँगा, डेरेन एस्पिरिला और यहाँ से मोरिनो और एंथोनी। तो पिछले दोनों मैच में इन दोनों प्लेयर्स ने काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करके दिया और Darren Asprilla goal potential plus assist potential काफ़ी हाई रखता है, तो इनको मैं सजेस्ट करूँगा। और फिलिप मोरा इस टीम की तरफ फॉरवर्ड में खेलेगा, प्लस में ये पेनल्टी भी लेगा, तो इस टीम का कैप्टन भी और हर मैच में ऑलमोस्ट नब्बे मिनट खेल लेता है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है। अगर यही लाइनअप रही तो मैं टीम में मोरा, मोरिनो, एंथोनी, एस्प्रिला और गोल मतलब मोस्क्यूरा, इनके साथ जरूर जाऊंगा। इन पांच प्लेयर को मैं अपनी टीम से ड्रॉप नहीं करूंगा, बाकी और किसी को मैं अपनी टीम में लूँगा भी नहीं। ओके, बाकी हर एक प्लेयर के यहाँ पर स्टेट्स है कि कौन से प्लेयर ने टीम के लिए कितना मैच खेला, कितना गोल किया, कितना असिस्ट किया है।
एग्जाम्पल लिए मैं आपको ना एक ही प्लेयर्स का स्टेट्स रीड आउट करवा देता हूँ। जैसे कि मैं आपको मोरिनो का रिकॉर्ड दिखा दूँ। टीम के लिए अट्ठाईस मैच खेल चुका है, छब्बीस मैच में स्टार्ट किया है और जब भी टीम के लिए खेला है हर मैच में कम से कम अस्सी या नब्बे मिनट टीम के लिए खेला है, दो गोल और छः असिस्ट निकाल चुका है। तो यहाँ पर आपको जो मोरिनो का रिकॉर्ड देखने मिलेगा वो इस प्रकार है। और मोरिनो ने पिछले ही मैच में गोल स्कोर किया था, तो कॉन्फिडेंस ज़्यादा रहेगा आज के मैच में कि अच्छा खासा करे। ओके, डेरन एस्पिरिल का रिकॉर्ड देख सकते हो, तेईस मैच खेल चुका, चौदह मैच में स्टार्ट किया और जब भी खेला है टीम के लिए हर मैच में सत्तावन अट्ठावन मिनट भी खेला है, पाँच गोल और चार असिस्ट भी निकाल चुका है। और पिछले मैच में पूरे नब्बे मिनट खेला था और दो असिस्ट निकाले थे। तो इस तरह डेरन एस्पिरिल का रिकॉर्ड रहा है। तो आप सभी का स्टेट्स रीड आउट कर सकते हो। ओके, तो दोस्त हमने दोनों टीम की पॉसिबल लाइनअप को देखते हुए ऑलमोस्ट ग्यारह प्लेयर्स को चूज कर लिया है, क्योंकि इस टीम की तरफ से हमने पाँच प्लेयर लिए और उस टीम की तरफ से हमने छः प्लेयर लिए और पाँच छः का कॉम्बिनेशन आज के मैच में कहीं ना कहीं बेटर रहेगा और पाँच छः का कॉम्बिनेशन अनुसार कुल मिलाकर हमारे पास ग्यारह प्लेयर्स हो जाते हैं। अब इनमें से किसको कैप्टन देना, किसको वाइस कैप्टन देना और इन्हें हमें अपनी फैंटेसी टीम में कैसे लेना है, तो चलिए अब हम पहले फैंटेसी की टीम को ही देख लेते हैं। और दोस्त वीडियो पर नए हो या चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। ओके, तो फ्रेंड्स मैं अभी के लिए ये टीम बना के चला हूँ। अब इस टीम में हमें कैप्टन किसको देना, वाइस कैप्टन किसको देना। देखो इवांडर अगर खेलता है ना तो आज का मैच तो सीधी सी बात है, उस कंडीशन में इवांडर हमारा कैप्टन रहेगा। अभी के लिए उसमें मैंने लीरदम को ड्रॉप किया क्योंकि इवांडर लिया और मुझे लग रहा है कहीं न कहीं इवांडर खेलेगा। ओके, तो इसलिए मैंने कैप्टन अभी के लिए इवांडर रखा है। और वाइस कैप्टन से अगर बात की जाए तो फिलिप मोरा एक बेस्ट ऑप्शन रहेगा आपके पास, या आप अपनी टीम में रिकी पियो को अपनी टीम में वाइस कैप्टन रख सकते हो। ये दोनों बेटर काफ़ी ऑप्शन है। और यहाँ से एक और ऑप्शन भी आते हैं क्योंकि ये मैच काफ़ी अटैकिंग जाएगा, तो उस कंडीशन में हमारे पास फॉरवर्ड में भी और प्लेयर्स हैं, बॉयड है और यहाँ से बिली शार्प है, दोनों गोल पोटेंशियल काफ़ी हाई है, तो इनको भी आप अपनी टीम में as a captain vice captain रख सकते हो। लेकिन जो मैं अभी के लिए लेकर चला हूँ अपनी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन ये दो हैं, तो इनमें कुछ भी चेंजेस होंगे ना तो इस मैच में वो आपको टेलीग्राम चैनल पर इस मैच की फाइनल अपडेट मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है मैंने पहले ही बताया, टॉप के कमेंट में ही, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से टेलीग्राम चैनल को भी जुड़ मतलब जुड़ सकते हो। ओके, और हाँ मोरिनो और डेरन एस्पिरेलो वैसे प्लेयर तो बहुत शानदार हैं दोनों, लेकिन अगर आपको ग्रांड लीग या मिनी ग्रांड लीग खेले तब इन दोनों को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। डिफेंडर को इसलिए नहीं बताया क्योंकि ये मैच हाई स्कोरिंग जाएगा, तो उस कंडीशन में डिफेंडर आज के मैच में ज़्यादा पॉइंट नहीं देंगे, तो पॉइंट नहीं देंगे तो उनके बारे में वाइस कैप्टन कैप्टन की बात करना भी गलत है। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल पर सब्सक्राइब का जो बटन है वो क्लिक हो जाना चाहिए। Bye and love you.